इंदार में भारी बारिश से जल जमाव को लेकर इंदार जुला प्रश्रासन और नगर निगम प्रश्रासन अक्षन मोट में आ गया है। लिहाजा कलेक्टर आशीर सिंग और निगमायक शिवम बर्मा ने एहम बैठक आयोचित की जिसमें जल जमाव को लेकर एहम मन्थन क्या क्या बता दें के इस दोरान डीम साहब और निगम कमिशनर ने श्रहर में जल निकासिक को लेकर आला अफसरों को एहम दिश्रा निर्देश चारी किये हैं देखें ये खास रेपोर्ट इंद्वर में जल जमाव को लेकर एक्शन में कलेक्टर और निगम कमिशनर नगर निगम और जिला प्रिशासन ने आहुद की अफसरों की एहम बैठक भारी पारिश के दौरान जल जमाव से इंदार की हुई थी किरकिरी इंदार के सभी नालों का होगा रिकॉर्ड चेक जल निकासी के किये जाएंगे इंतिजाम जल निकासी को लेकर कलेक्टर और निगम कमिश्णर ने जारी किये एहम दिशान रिदेश नंबर वन इंदार में प्रिश्ट्रतिनों कोई भारी पारिश से पूरे श्रहर में जल जमाव के स्थिते निर्मित हो गए जिसे लेकर सोशल मीडिया पर तरह तरह की चर्चाएं हुई घंटों तक लोगों को जाम में फसे रहना पड़ा और जिसके बाद अब इंदार सिला प्रिश्रासन और नगर निगम प्रिश्रासन एक्शन मोट में आ गया है लहाजा कलेक्टर आशीश जिंग और निगम कमिशनर शिवम बर्मा की अत्यक्षुता में सिटी बस ओफिस में बड़ी बैठक आयोचित की गई जिसमें तमाम अफसर मौचूत रहे बैठक के दोरान जलभाराव को लेकर समिक्षा की गई साथ ही तमाम अफसरों से जलभाराव के एक कारण पूछे गए बैठक में शहर के प्रमुक चोराहों और उन स्थानों की गहन समिक्षा की गई जहां जलजमाव की समस्या उत्वन होती है इसमें विजयनगर चोराहा, सत्यसाई चोराहा, रॉबोर्ट चोराहा, सयाजी चोराहा, इंडरस्ट्री हाउस चोराहा, एलाईजी चोराहा, तीनीमली चोराहा, खजराना प्रीच पलसीकर चोराहा, मधुमिलन चोराहा, चंदननगर चोराहा, न्याय नगर, बियार टीएस साथ ही वेलासिटी के पास नाले पर अतिक्रमन के कारण चल निकासी में बाधा उत्पर नखो रही है। इस सबस्या के निवारन के लिए अतिक्रमन हटाने के निर्देश भी दिये गए हैं। साथ नहीं आप त एक एक पॉइंट की समय करी गई है जहां जहां पर जलबराओ और के समस्य आई थी आप त एक पॉइंट पर किस वज़े से समस्य आ रही है और इसके क्या संभावित हमादान हो सकते हैं उन पर बहुत डिटेल में डिस्केशन किया गया है खास तोर पर जो बियाइटियस और उसके आसपास का क्षेत रहे विजय नगर और बासकर प्रेस के आसपास का उसके संबन्द में जबूर डूती चीज़े निकल कर आई हैं जो रिंग र लॉसिटी के पास एक जो पहले नाला हुआ करता था जो किसी तरीके से अब जो है पुरी तरीके से कवर कर दिया गया है गर उसको वापस हम लोग के लिए तो शायद इस सबस्ता का तोड़ा समाधान हो सकता है तो यह सभी पॉइंट्स पे डिसक्रशन हुआ है और जहां ज गयसी जगहें हैं जहां पर बगल से नाला जा रहा है और वहीं हैं बड़र चोरहे पर जल्वराओं-किidaर मेर निर्मित हो रही है तो निशैत रूप से उसका बहुत ही आसानी से solution निकाला जा सकता है जैसे अगर हम लोग इंडिस्ट्री हाउस की बात करें या पलासिया की बात करें या ऐसे अन्य कई भी इस्पिकार के चोड़ाएं हैं वहाँ पर तत्काल हम लोगों को काम करते जलवराओं से पूरी तरीके से अगर हम को अधिकमर भी वहाँ पर हटाने पड़े या अन्य कोई इस्पिकार की बादा हटानी पड़े तो हम लोग भी करेंगे प्रत्यक बिंदुवार हम लोगों ने डिसकेशन किया है इसके पोसीडिंग भी बनेगी और प्रत्यक बिंदुवार हम लोगों आगे कारवाई करके यह समस्या कम से कम हो जन्ता को कम से कम परेशानी कुछा में कम है बैठक में अडिशनल सीपी अमित सिंग, स्टीम अपर आयुक्त दिव्यांग सिंग, अभिलाश मिश्रा, अभैर राजन गावकर सहेट, सभी जोनल अधिकारी, नगर निगम, पुलिस प्रिश्रासन, या तयात पर भाग एबं इंदौर विकास प्राधिकरण के अधिकारी कौल मिलाकर, श्रहर में फिर से जल जमाव की स्थिती निर्मित ना हो, उसे लेकर जिला प्रिश्रासन निक कड़ा एक्शन प्लान तयार किया है, या रिपोर्ट, अम्पी निउस इंदौर